Dear student, we have to discuss about the early childhood education for the sustainable society. हमने इसके ऊपर एक्सटेंसिव डिस्कशन कर चुके हैं अब तक, बार बार हमारी डिस्कशन हो रही है कि sustainable development जो गोल्स हैं वो बुनियादी तौर पर एक सस्टेनेबल सोसाइटी की तरफ मूव कर रहे हैं। जब हम सस्टेनेबल सोसाइटी की बात करते हैं तो सस्टेनेबल सोसाइटी में जो इम्पोर्टेंट रोल है वो आज का हमारा बच्चा है। आज का जो हमारा चाइल्ड है वो हमारी कल की सोसाइटी है। आज का वो हमारा जो चाइल्ड है वो हमारी कल की फैमिली है। इसकी वजह, उसी की वजह से हम इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ओरिएंटेशन की ज़रूरत है, जब से ज़्यादा स्ट्रेंथन की ज़रूरत है, सबसे ज़्यादा जो करिकुलम की रिवीजन की ज़रूरत है वो हमारी early childhood Education के अंदर है। Early childhood Education जो है वो बुनियादी तौर पे हमें एक बेस प्रोवाइड करता है। अब देखें, आज के बच्चे को अगर हमने वो गाइडलाइन दे दी जिस फ्यूचर सोसाइटी को हम एज्यूम करने के बाद हम अपने टारगेट्स को लेके बैठे हुए हैं, अगर आज का जो चाइल्ड है उसको एम्बेडेड कर दिया हमने उस तमाम गोल्स के साथ, तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आज से कुछ अरसे बाद आने वाली जो सोसाइटी है हमारे पास, वो हमारे पास सस्टेनेबल सोसाइटी बन जाएगी। देखें, मुझे चेंज लाने की ज़रूरत है sustainable development गोल के मुताबिक। मैं एक सोसाइटी का मेंबर हूँ, मैं एस डी जीज़ के मुताबिक अपने आप को ढालूँगा तो एस डी सस्टेनेबल सोसाइटी बनेगी। जबकि जो आज का बच्चा है, जो हमारा early childhood है, जो early childhood है, इसको जब हमने इसको करिकुलम को, इसके टीचर को जब ने हमने अलाइन कर दिया एस डी जी के साथ, तो हमारी जो फ्यूचर की सोसाइटी है वो ऑटोमेटिकली सस्टेनेबल सोसाइटी बन जाएगी। उसकी वजह क्या है? क्योंकि जो राइट्स की बात करते हैं, ये चाइल्ड राइट्स की बात करते हैं, जो हम जिस कम्युनिकेशन की बात करते हैं, हम जहाँ पे चीज़ों को प्रिजर्व करने की बात करते हैं, आज हमने ट्रेन कर दिया, एक माइंडसेट डेवलप हो गया और वो माइंडसेट अलाइन हो गया उसके 17 के साथ। अब जब वो 17 के साथ अटैच हो गया, एस डी जीज जो है हमारे पास, sustainable development गोल्स जो हैं 17, उनके साथ वो अलाइन हो गया, तो उसका मतलब है वो एक्टिव पार्टिसिपेंट बन गया।
अब वो active participant of the SDG जो है वो कंट्रीब्यूट करेगा सोसाइटी के अंदर, और जो हमारी फ्यूचर सोसाइटी बनेगी ना सिर्फ प्रेजेंट लेके चलेगा बल्कि हमारी जो फ्यूचर सोसाइटी बनेगी वो ऑलरेडी सस्टेनेबल सोसाइटी डेवलप हो जाएगी। यानी वो तमाम की तमाम जो है सोसाइटी हमारे जो गोल्स हैं, एसडीजीज़ के गोल्स हैं, उनके अकॉर्डिंग वो डेवलप हो गई हुई है। और जब वो सस्टेन कर जाएगी तो वो सोसाइटी बन जाएगी, और वो जो सस्टेनेबल सोसाइटी होगी हमारे पास वो हमारे उन टारगेट्स को अचीव करने में रोल प्ले करेगी जो हमने डेवलपिंग कंट्रीज़ और डेवलप डेवलप कंट्रीज़ को अलाइन करने के लिए जो है ना हमने उसको बनाए थे, जिसमें हमने कहा था कि हमारे पास ये ये टारगेट्स हैं और ये ये बुनियादी चीज़ें जो हम कहते हैं कि जो सिर्फ डेवलपिंग कंट्री के पास, डेवलप कंट्री के पास नहीं होनी चाहिए बल्कि डेवलपिंग कंट्री के पास भी होनी चाहिए। अब डेवलपिंग कंट्री के अंदर जब हमने वो तमाम चीज़ हमने early childhood Education के अंदर एम्बेडेड कर दिया, वो तमाम चीज़ हमारे अंदर यूँ समझे कि हमारे अंदर वो फिट इन हो गई है। हमारा जो बच्चा, आज का जो बच्चा है, जो फ्यूचर की सोसाइटी है, वो जो फ्यूचर की सस्टेनेबल सोसाइटी बनेगा, आज हमने तमाम उसके सेवनटीन एस डी जीज़ अगर हमने उसके अंदर एम्बेडेड कर दी हैं, वो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को के ख़िलाफ़ है, वुमेन एम्पावरमेंट के हक़ में है, वो एजुकेशन में एजुकेशन इक्विटी के हक़ में है, जेंडर इक्विटी के हक़ में है, जॉब्स के लिहाज से हक़ में है, हेल्थ के लिहाज से हक़ में है, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है, वो चाहता है कि हमारे इन्वायरमेंट के अंदर चेंज ना आए। अब ये देखें, ये सारे पैराडाइम्स हैं और ये पैराडाइम्स हमने अर्ली चाइल्ड एजुकेशन से उसको सिखाने शुरू कर दिए, उसने सीख लिए। सीखने के बाद वो उन पर अमल पैरा हो गया। अमल पैरा होने के बाद अब उसके जहन में उसके हर जगह पे एक्शन और सोच अलाइन हो गए हैं। अब देखें, हम हम अपनी जब बात करते हैं जो इस वक्त एग्जिस्टेंस सोसाइटी है, तो हम जहनी तौर पर तो उसको अडॉप्ट करते हैं कि हम कहते हैं कि यार ये होना चाहिए, हम कहते हैं कि जेंडर इक्विटी होनी चाहिए, हम कहते हैं कि जी जो है ना हमें वुमेन एम्पावरमेंट होनी चाहिए, जहनी तौर पे मानते हैं, लेकिन जब एक्शन करने लगते हैं तो वहाँ पे यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है। ये हमारी एग्जिस्टेंस सोसाइटी है। अब ये बच्चा जो आज का हमारा कल की सोसाइटी बनने जा रहा है, इसके ध्यान में एक बात पैदा हो चुकी हुई है और वो इस बात के ऊपर बावर कर चुका है, वो जेंडर इक्विटी के बारे में बावर कर चुका है, वो वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर बावर कर चुका है, वो वो पानी बचाने के बारे में, इन्वायरमेंट फ्रेंडली होने के बारे में वो जो है ना वो बावर हो के वो उसके ऊपर एक्ट अपान कर रहा है। जब ये एक्ट अपान कर रहा है तो इसका मतलब है कि ये जब कल को सोसाइटी बनेगी तो that society will be called the sustainable society.